शादी होगी मनचाही। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke channel पर आप सबका एक बार फिर से। आज की वीडियो में मनचाही शादी के बारे में प्रयोग बताने वाले हैं और अगर आपको अपना प्रेम मिल चुका है और आप शादी करना चाहते हैं तो ज़रूर ये उपाय आपको करना चाहिए। अगर आप प्रेम की प्राप्ति नहीं कर पाए हैं फिर भी आप इस उपाय को कर सकते हैं ताकि आपकी शादी आपकी इच्छा के अनुसार हो। कोई ज़बरदस्ती आपसे शादी करने की बात नहीं चला सकता है। तो कैसे ही उपाय करना हो सब कुछ जाने उससे पहले अगर नए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, इससे आने वाली वीडियोज़ की जानकारी आपको होती रहेगी। और इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों मित्रों को ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। सभी के परिवार में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर होता है जिसको इस तरह के उपाय की आवश्यकता पड़ेगी, तो आप ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, हर घर तक पहुंचना चाहिए ताकि उनकी मदद हो सके। अब आइए बात करते हैं कि आपको उपाय क्या करना है, उस उपाय के पीछे का रहस्य क्या है। तो ये उपाय आपको करना है किसी भी देवी मंदिर में, यानी आसपास कोई भी मंदिर है, गायत्री माता का मंदिर हो, दुर्गा जी का मंदिर हो, पार्वती माता हो, वहाँ पर ऐसा कोई भी मंदिर है जहाँ पर देवी विराजमान है, तो आप वहाँ पर जाइए और वहाँ पर इस उपाय को करिए। कैसे करेंगे? तो आपको लेके जाना है एक चुनरी, एक नारियल, सुगंध, कुछ मिठाइयाँ, धूप बत्ती और इसके साथ इसको फूलों के साथ में वहाँ पर समर्पित कर दीजिए। प्रार्थना कीजिए, पूजा कीजिए और इसके बाद वापस आते समय प्रसाद स्वरूप सुगंध यानी परफ्यूम को लेकर के आना है और इसका आपको नित्य प्रयोग करना है। यानी आप परफ्यूम का प्रयोग रोज़ करेंगे, नहा धो करके रोज़ परफ्यूम आपको लगाना है। लगाने में ध्यान रखें, नाभि पर इसको ज़रूर लगाना है अपनी, ये बहुत आवश्यक है। इसके अलावा कलाई पर जहाँ मणिबंध होता है तो यहाँ पर भी इसको ज़रूर लगाना है। दाहिने हाथ या बाएं हाथ किसी भी हाथ में लगा सकते हैं, जो हाथ आपका ज़्यादा एक्टिव रहता है उसी हाथ पे लगाइए। अगर आप दाहिने हाथ से सारे काम करते हैं तो दाहिने हाथ में लगाइए, बाएं हाथ से काम करते हैं तो बाएं हाथ में लगाइए। ऐसा करना आपके लिए सही रहेगा। तो ये उपाय करने पर जो आपका विवाह है वो आपके हिसाब से होगा, आपकी मनचाही शादी होगी। फ़ायदा क्या है कि आप, एक तो ये हो गया कि मनचाही शादी होगी, दूसरा ये कि आप कहीं पर भी जाते हैं, किसी भी व्यक्ति से मिलते हैं तो लोगों के आकर्षण का केंद्र आप रहेंगे। यानी कोई आपको जानता है नहीं जानता है, इन सब बातों से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। सब आपको जानना चाहेंगे, सब आपकी तरफ आकर्षित रहेंगे, ये बात होगी। और इस दौरान नज़र लगने का भी थोड़ा डर रहेगा आपको, तो इसलिए आवश्यक है कि आप गुप्त रूप से काजल का प्रयोग करें। तो आप कमर पे या फिर पैर के तलवे में काजल का टीका ज़रूर लगाइए। कोई भी हो, आप पुरुष हैं महिला हैं, अगर आपने प्रयोग किया है तो आपको ये कार्य करना है। तो कमर पे भी ऐसा लगाइए कि दिखाई ना दे काजल, और पैर के तलवे में अगर लगा है फिर तो आप संभाल ही लेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।